नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज हम लोभिया जी की कथा सुनेंगे। कोई भी व्रत करो, तीसरे या चौथे दिन लोभिया जी की कथा सुननी चाहिए। उसकी कथा न सुनने पर व्रत का पूरा पुण्य लोभिया ले जाता है। पंडित जी को कच्ची भोजन सामग्री दो, मगर दक्षिणा न दे, अन्यथा सब धर्म लोभिया ले जाता है। पोछा लगाए तब घर की पेड़ी उबरों पर न लगाए, लोभिया जी धर्म ले जाता है। कमीज दान में दे तो बटन लगा कर देना, लहंगे में नाड़ा पिरो कर देना, नहीं तो सब धर्म लोभिया हड़प कर जाता है। लोभिया जी की कथा इस प्रकार है। एक लोभिया था, वह कठोर तप करता था, उल्टे सिर लटक कर तपस्या करता था। उसने इतना उग्र तप किया कि चिड़ियों ने उसके कान में घोंसला बना लिया। भगवान ने सोचा कि ये तो लोभी मगर बारह बारह सालों से घोर तप कर रहा है, चलो क्यों न जाकर मैं इसकी परीक्षा कर लूँ, उसके तप में कितना बल है। भगवान ने ऊपर से सुवर्ण की अंगूठी नीचे डाली। लोभी ने अंगूठी देखी, आसपास में मुझे कोई देखता नहीं है, ये सोचकर अंगूठी अपने पैरों तले छिपा दी। भगवान धरती पर पधारे, जाकर लोभी से पूछा, क्या तू तपस्वी है? लोभी ने बताया कि वह बारह बारह सालों से तप कर रहा है। उसने कहा, प्रभु आप मुझसे पूछते हैं कि मैं तपेश्वरी हूँ या लोभेश्वरी। सुनकर भगवान को हंसी आ गई। भगवान ने उससे कहा, तुम अपना पैर उठाओ। पैर के नीचे सुवर्ण की अंगूठी जो भगवान ने फेंकी थी वो लोभी के प्रभाव के कारण लोहे की हो गई, सोना लोहा बन गया। भगवान ने कहा कि अब मैं तेरे तप का पुण्य प्रदान नहीं करूँगा। भगवान के ये वचन सुनकर लोभी बच्चों की तरह रोने लगा। भगवान ने उसे रास्ते पर बैठने के लिए कहा। महिलाएं व्रत करेगी, कथाएं सुनेगी, मांस पर स्नान करेगी। महीना समाप्त होने पर तीसरे या चौथे दिन यदि तेरी कथा कहेगी तो कथा और व्रत का पुण्य व्रत रखने वाली महिलाओं को मिलेगा। यदि तेरी कथा न सुने तो पुण्य तुम्हें मिलेगा। तपियो तपेश्वरी, बाप लोभेश्वरी, तपियारी केशो कोणी, कर्ण देशो तोणी। तपिया के नाम का एक कण डालना जो तपियों को ही मिलेगा।